Dear Students, Welcome to Great Spishers आज किस फीडियो में एक्स्पेइन करने जा रहा हूँ Question on Register तो guys, last फीडियो में मैंने आपको बताया Registers होते क्या है Types of Registers के बारे में आपको बताया था और उसमें एक बड़ी important चीज़ आपको बताई थी कि number of clock pulses required to read the data from the register और दूसरी चीज़ आपको बताई थी कि load करने में कितने number of clock pulses लगती है ठीक है? तो जब भी आप Registers की preparation कर रहे हो चाहे आप competitive exam की Call of University exam के interview कहीं के लिए भी तो एक तो वो topic जुरू करके जाना और दूसरा इस type के questions जो है वो काफी popular है Registers के उपर तो वो वीडियो का link आपको description box में भी है even suggestion वीडियो में भी आपको मिल जाएगा तो वहाँ पर चेक करके वो वीडियो जो चेक कर लेना और फिर इसके उपर question अमने किस तरीके से करने है बहुत easy, बड़ा interesting topic है तो देखो, यहाँ भी क्या कह रहा है और फोर बिट राइट शिफ्ट रिजिस्टर फोर बिट राइट शिफ्ट रिजिस्टर हाँ मैनी clock pulses are required to change the content of the register to all ones मतलब मैं register का जो content at present चार बिट है चार बिट रिजिस्टर मतलब कि चार बिट को hold कर सकता है, store कर सकता है चार बिट को store किया हुए values 0 या 1 में से कोई भी हो सकती है तो इस तरीके से store करके बैठा है मैं चाहता हूँ कि इन सारी values में क्या आ जाए 1 1 1 1 आ जाए लेकिन वो कब आएगा, कितनी clock के बाद आएगा वो हमें find out करना है और यहाँ पर extra थोड़ा सा इसको complex करने के लिए थोड़ा सा बड़ी है इसको question को बनाने के लिए उपर जो है वो exor gate लगा दिया है तो देखो, यहाँ पर बस simple सा circuit है exor gate हमें बता ही है कि exor gate कैसे work करता है अगर मेरे बास value 0,1 1, 0, 1, 1 1, 1, तो यह इस तरीके से output देता है मतलब जब values जो है वो अलग-लग होती है तो 1 और same value पर क्या देता है 0 देता है बस इसको start करते है तो देखो, यहाँ पर हो क्या रहा है यहाँ पर values राइट shift है पहले तो तो देखो, यहाँ पर let's say कि मेरे पास already content क्या है 0, 1, 1, 0 ठीक है, already दिया हुआ है अब देखो, अभी कोई clock pulse नहीं लगाई अभी as it is normal circuit है तो देखो, 1, 0 यह तो gate तो already normal काम करी रहा है तो 1, 0 यहाँ पर गई यह output क्या देगा, 1 देगा ठीक है, मतला इसके gate पे, जो register है उसके gate पे 1 already knock कर रहा है लेकिन वो अंदर नहीं जा सकता अंदर क्यों नहीं जा सकता क्योंकि clock pulse जब आएगी तभी वो gate open होगा तो अभी circuit ने 1 जो है वो evaluate करके इसके gate पे लाके खड़ा कर दिया है लेकिन अभी होगा कुछ नहीं जैसे ही मैं clock pulse 1 apply करूंगा जैसी clock pulse 1 लगाई ये 1 जो है वो यहाँ पे आ गया ठीक है, ये 0 यहाँ पे आगी ये 1 यहाँ पे और ये 1 यहाँ बस वही चीज़ अब यहाँ पे करनी है, मतलब 1 0 का मेरा जो था, वो एक्ज़ॉर क्या देगा 1 देगा, तो वो ऐसी वैलुएट कर लो ये 0 यहाँ पे आ गई, ये 1 यहाँ पे आ गया और ये 1 यहाँ यहाँ पे आ गया बस ये simple सी बात है, आप देखो एक तरह से अब क्या है, 1 1 है यहाँ पे क्या आ चुक है, 1 यह देखो, ये value is as it is ऐसी लिखी हुई है तो ये 1 1 जो है, वो एक तरह से यहाँ पे आ चुक है तो 1 1 यहाँ पे गया, value क्या आएगी 0 मतलब 0 जो है, gate पे नौक कर रही है register के gate पे नौक कर रही है क्या मैं अंदर आओ, नहीं, अभी नहीं आ सकता क्योंकि clock जब लगेगी, तभी active होगा तो जैसी clock लगाओगे ये 0 जो है, वो क्या चलीगी अंदर मतलब इस 1 1 का 0 जो है एक तरह से याप ऐसे calculate कर सकते हो, ये 0 यहाँ पे आगी ये 1 यहाँ पे आगए, ये 0 यहाँ पे आगी ये 1 यहाँ पे आगए, ठीक है अब आपको बार बार circuit देखने की जूरत नहीं अब आप direct इस पे करो, क्योंकि फाल तुमें time waste होगा और आपको confusion भी हो सकती है बार बार अगर आप इसी के उपर करोगे तो simple, हमें बता है कि ये 0 और 1 ही वहाँ पे जाता है तो ये last वाली दो values के 0 और 1 क्या, मतलब 1 गया, ये आपकी 0 यहाँ आगी, ये 1 यहां गया और ये 0 यहाँ यहाँ ठीक है फिर last की दो values क्या है, 1 और 0 ये यहाँ गया, तो ये 1 यहाँ पे आगया ये वाला 1 यहां गया, ये 0 यहां पे आगी और ये 1 यहां पे आगी, ठीक है, उसके बद क्या हुआ होगा ये 0, 1, ये 1 मेरा यहां पे आगया, ये 1 मेरा यहां पे आगया ये 1 यहां पे आगया, और ये 0 यहां पे आगी, फिर उसके बद क्या हुआ होगा 1, 0 का XOR ने क्या दिया 1 दिया जैसी clock लगाई वो 1 अंदर चला गया ये 1 यहाँ shift हो गया ये 1 यहाँ shift हो गया और ये 1 यहाँ shift हो गया लो जी output देख लो क्या आ रही है 1, 1, 1, 1 तो यही हम चाते थे कि मेरा content of the register क्या आ जाए 1, 1, 1, 1 लेकिन कितनी clock के बाद आया वो count कर लो पहली clock लगाई ये आया दूसरी clock पर ये आया तीसरी पर ये आया चौती पर ये आया पांच मी पर ये आया 6 पर ये आया जैसी मैंने 6 लगाई तो उसके बाद मेरा output जो है वो एक तरह से output कह लो या फिर आप simple बोल रहो कि content of the register ठीक है वो क्या है 1, 1, 1, 1 So this is how you have to solve the questions related to the shift register Thank you